सरकार की तरफ से नई गाइडलाइन जारी हो चुकी है 9 जनवरी 2022 के दिन। तो आप सभी को पता है जो कोविड का नया वेरिएंट है omricron है, तो ये संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है। तो इसी को लेकर जो महामारी सतर्क है, सावधान है, जन अनुशासन दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। तो इसके अंदर काफ़ी सारी पाबंदियाँ लगाई गई है एंड साथ ही में स्कूल्स है, जो विद्यालय है उनको बंद किया गया है, coaching centre को। तो हम देख लेते हैं क्या क्या उसमें जो नए नियम आए हैं वो सभी हम देख लेते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो शैक्षणिक गतिविधियाँ है सबसे पहले स्कूलों को लेकर है, जिसके अंदर बता रखा है कि जो आपकी स्कूल है 30 जनवरी तक बंद रहेगी, 30 जनवरी 2022 तक। कहाँ की स्कूलें बंद रहेगी? जो भी सिटी के अंदर आती है, नगर निगम क्षेत्र है, नगर पालिका क्षेत्र है, ग्रामीण इलाकों में अभी बंद नहीं किया गया है। ग्रामीण इलाकों में स्कूलें खुली रहेगी। अभी सिर्फ जो शहरी क्षेत्र है, नगर निगम, नगर पालिका, उन्हीं के अंदर ही बारहवीं तक की जो कोचिंग है, विद्यालय है, स्कूल है, 30 जनवरी 2022 तक बंद रहेगी, परंतु ऑनलाइन अध्ययन जारी रहेगा। यानी कि विद्यार्थियों को नहीं जाना है, लेकिन जो स्कूल का स्टाफ है उनको जाना है, ठीक है। एंड दसवीं बारहवीं के विद्यार्थी जो ग्रामीण क्षेत्र वाले हैं उनके वैक्सीन लगाने व जो परिवार की सहमति के बाद ही वो स्कूल व कोचिंग जा सकेंगे, ठीक है। एंड बाकी जो भी सैनिटाइजेशन है, मास्क है, पचास प्रतिशत उपस्थिति रखी जानी है, ठीक है। तो जैसे सौ अभ्यर्थी एक क्लास के अंदर, तो उसके अंदर पचास को एक दिन बुलाया जाएगा, पचास को दूसरे दिन। एंड उसके बाद जो शादी विवाह समारोह को लेकर है, तो इसके अंदर जो अधिकतम शोर रखे गए हैं, अधिकतम सौ व्यक्ति शामिल हो सकते हैं शादियों के अंदर, लेकिन ये जो ग्रामीण क्षेत्र है उन्हीं के अंदर ही सौ अलाउ है। बाकी जो नगर निगम है, जो शहरी एरिया है, सिटी के अंदर है, वहाँ पर सिर्फ पचास व्यक्ति अलाउ है। पचास व्यक्ति शादी या कोई भी अन्य समारोह उसके अंदर पचास व्यक्ति शामिल रहेंगे। एंड जो ग्रामीण क्षेत्र है उसके अंदर सौ सौ व्यक्ति सम्मिलित हो सकते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद जो बैंड बाजा वाले हैं उनको अलग से रखा जाएगा। एंड विवाह आयोजन से पहले आपको जो ऑनलाइन सहमति लेनी होगी मैरिज पर, या फिर एक सौ इक्यासी पर कॉल करके आपको जो सूचना देनी होगी, ठीक है। और विवाह के अंदर भी जो मास्क, सैनिटाइजेशन सभी आपको नियमित यूज़ करना है, जो भी कोविड के प्रोटोकॉल है उनका पालन करना है। एंड कोई मैरिज गार्डन इन नियमों का उल्लंघन करते हुए पाया जाता है तो उसे सात दिन के लिए सील कर दिया जाएगा। एंड जो अंत्येष्टि एवं अंतिम संस्कार है तो उसके अंदर जो अधिकतम व्यक्तियों की संख्या बीस रखी गई है, बीस से ज़्यादा नहीं रहेंगे। तो आप सभी कोविड प्रोटोकॉल की पालना कीजिए, सावधानी रखिए। एंड इसी के साथ ही आप देख सकते हैं जो मेला आयोजनों के अंदर है, जो सौ से ज़्यादा व्यक्ति किसी भी प्रकार का, जैसे मनोरंजन हो गया, खेल कूद हो गया, सामाजिक सार्वजनिक कार्यक्रम हो गया, सभा, रैली, धरना प्रदर्शन है, जुलूस, मेलों का आयोजन, तो अधिकतम सौ व्यक्ति रह सकता है। ये ग्रामीण क्षेत्रों के लिए है, ठीक है। बाकी जो नगर निगम, नगर पालिका क्षेत्र है उनके अंदर पचास व्यक्ति ही शामिल हो पाएंगे, ठीक है।
तो आप ये नियम देख सकते हैं। एंड धार्मिक स्थलों का टाइम है जो सुबह आठ, सॉरी, सुबह पाँच से आठ बजे तक रखा गया है। एंड जो सामग्री रहेगी पूजा की वो नहीं लेके जा सकते। एंड जो दो त्यौहार आ रहा अभी, एक है लोहड़ी और एक है मकर संक्रांति, तो ये भी आपको घर पर रहकर ही मनाना है। एंड रेस्टोरेंट्स के अंदर पचास प्रतिशत की क्षमता रहेगी एंड बाकी जो चौबीस घंटे होम डिलीवरी उसमें रहेगी। एंड जो बात करें सिनेमा, होम थिएटर, मल्टीप्लेक्स के अंदर भी पचास प्रतिशत की क्षमता के अनुसार रात्रि आठ बजे तक एंड जिनके भी दोनों डोज लगे हुए हैं वही आ सकेंगे। एंड समस्त जो भी शॉपिंग की दुकान दुकानें वगैरह है, मोबाइल की दुकानें, सभी रात्रि आठ बजे तक खुली रहेगी, उसके बाद खोल नहीं सकता है। और जो भी उनका स्टाफ है, पचास प्रतिशत स्टाफ आएगा और उनको दोनों डोज लगी हुई होनी चाहिए। ठीक है, तो आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं जो होटल के अंदर चार हज़ार वर्ग फीट का एरिया है, तो चालीस से या इससे अधिक व्यक्ति ठहरने की कमरों की व्यवस्था है। ठीक है, तो एरिया वाइज यहाँ पर व्यवस्था रखी जाएगी। तो अब ये जो नया गाइडलाइन जारी हुई है तो आप सभी इसका पालन कीजिए। एंड संपूर्ण प्रदेश में रात्रि ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक जो जन अनुशासन जो पखवाड़ा रहेगा, और इसके अंदर ये आप नियम देख सकते हैं कि कौन कौन यहाँ पे आ सकता है, जो भी फैक्ट्री में काम कर रहा है या फिर कोई सरकारी कर्मचारी है, केमिस्ट की दुकान वाला है, एंड जो भी ज़रूरी काम से ही आप रात को इस टाइम से बाहर जा सकते हैं, वरना आप नहीं जा सकते हैं। ठीक है, तो ये अनुशासन पखवाड़ा भी लगाया गया है। एंड ये अभी तक तीस जनवरी तक है, बाद में इसे बढ़ाया भी जा सकता है। एंड जो सिटी बसों के अंदर भी जो पचास प्रतिशत बसों का संचालन रहेगा एंड उसमें खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति नहीं रहेगी। और ये संपूर्ण प्रदेश में प्रतिदिन रात्रि ग्यारह से पाँच बजे तक रहेगा। एंड समस्त प्रदेशवासियों द्वारा इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस पूर्व कोविड की दोनों वैक्सीन लगाने का कहा गया है। ठीक है, एंड बाकी जनसंख्या के आधार पर जो ग्रीन येलो रेड जोन रखा गया है। ठीक है, तो ये नई गाइडलाइन जारी हुई है जिसमें स्कूलों को बंद कर दिया गया है तीस तारीख तक, जो भी शहरी क्षेत्र के स्कूल है, नगर पालिका, नगर निगम की, एंड शादी विवाह के अंदर जो सौ आदमी सम्मिलित है गाँवों के अंदर एंड शहरी क्षेत्रों के अंदर पचास आदमी शामिल है, एंड किसी का अंतिम संस्कार के अंदर बीस से ज़्यादा अलाउ नहीं है। तो ये नई गाइडलाइन जारी हो चुकी है और ये गाइडलाइन आपको हमारी वेबसाइट टेक्नो Rajasthan dot com पर मिल जाएगी। धन्यवाद।